हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तो आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल यूर हैल डॉक्टर में दोस्तो आज ही हमारा चनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए आज हम आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रहे हैं जो आप में से अधिकतर लोग के घर में इस्तमाल की जाती है आज हम आपको बताने जा रहे हैं दूद के बारे में आकिर कैसे और कब बन जाता है जहर यह बात आप में से काफी कम लोग जानते होंगे कि दूद भी जहर बन जाता है हमने अक्सर यही सुना होगा कि दूद से हमें कई प्रकार के फायदे होते हैं जैसे दूद में हमें कैल्सियम मिलता है और हमारी हड्डियम मजबूत होती है लेकिन आप जान लीजिए कि दूद के साथ-साथ क्या चीज लेने पर दूद जहर बन जाता है आईए आज हम आपको बताते हैं पहली चीज मचली अकसर आपने सुना होगा कि मचली खाने से हमारी तुचा को काफी फायदा पहुंसता है और हमारी तुचा में चमक आती है लेकिन आपको बता दे कि मचली खाने के बाद दूद पीने से इसकिन पर सफेद दाग आने सुरू हो जाते हैं इसलिए भूल कर भी मचली खाने के बाद दूद ना पिए दूसरी चीज प्याज प्याज खाने के बाद दूद पीने से हमारे शरीर में कई प्रकार की समस्या उत्पन हो जाती है जैसे हमें खुजली दाद वा अन्य प्रकार की समस्या, इसलिए कभी भी प्यात खाने के बाद दूद का सेवन नहीं करना चाहिए, तीसरी चीज दही, दही तो दूद से ही बनता है, यह तो आप सभी जानते ही होंगे, लेकिन आपको हम बता दे कि दही खाने के बाद भी दूद का सेवन नहीं करना चाहिए, क्य उम्मीद है कि आज क्या वीडियो आपको काफी पसंद आएगा यदि यह वीडियो पसंद आए यह से आपको जानकारी मिली हो तो इसको अधिक सदिक लाइक और शियर करना ना भूले और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले झाल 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 झाल